हाई गैस और वेलकम बाक तो दी चैनल दीपाश जादव एजूकेशन वेलकम तो दी डेली करेंट अफेर्स और टेंट आफ जैनवरी 2023 तो गाई आज है तारिक 10 जैनवरी 2023 और है टूस्टे आज की तारिक से जितने भी मोस्ट इंपोर्टेंट करेंट अफेर्स बनेंगे उन पर इस वीडियो के अंदर आ चुका है नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर से बता देना बाकी इस वीडियो में हम मेजरली इन एक्सप्रेस के उपर तो फोकस करते हैं और इन एक्सप्रेस के साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट सोर्स जैसे की पी आई बी डाउन टूर्थ इन लाइवमेंट जैसे इंपॉर्टेंट सोर्स के जो अच्छे आर्टिकल्स होते हैं जो एक्सामणीमेशन के लिए इंपॉर्टेंट हैं उनको भी डीटेल से डिसक्स करते हैं इसके लिए आपको अलग से कोई पीईबी एनलीसिस में देखता हूँ काफी सारी पी आई इ अंद क्यों है इतना important क्योंकि बिल्कुल end में आपको test series मिल जाएगी करना क्या है पूरे वीडियो को अच्छे से focused होकर सुनना है फिर last में आपको कुछ questions मिलेंगे उन questions को आपने attempt करना है ठेके ना attempt करकर यहां पर अपना जितना भी score आएगा वो score नीचे comment section में लिखना है र और बाकी में आपको बता दूँ इस lecture अगर आपको PDF चाहिए तो क्या करना है सबसे पहले download करना है टेलिग्राम दन उसके बाद जाके search box में टाइप करना दीपक जैद वेजूकेशन आगे UPS ही लगा देना आपको यह वाला चनल मिल जाएगा यहां से आप daily basis पर इस lecture के PDF को कल का वीडियो मैंने आपको बोला ना रोजाना पांच बज़े वीडियो आ जाता है तो आप यह देखो कल के वीडियो में टोटल कितने लोग लाइव थे कल सुबा पांच बज़े लगबाग 5.58 लोग यहां पर लाइव जो है इस वीडियो को देख रहे थे और daily basis पर यह साड़े 500 से उपर जा रहा है और काफी सरे लोग की जो habits से बदल चुकिया यार मुझे अच्छा लगता है जब लोग अपनी personal चीज़े यहां पर share कर रहे होता है उन्होंने मुझे बताया कि देखो पिछला जो सब्ता है ना उन्होंने कोशिश करी काफी सरे लोगों ने प possible हो सके हैं वह उतनी चीज़े यहां पर करता रहा हूं तो मुझे बहुत अच्छा लगा है कि यार इतने सारे लोग daily business पर यहां पर live देख रहे हैं और आपको ही motivation बिलता है इस वीसे यहां पर screenshot लगा दिया जाता है क्योंकि काफी सारे लोग बोलता है सरी जो number है ना यह हम motivate करता है कि इतने सारे लोग 5 बज़ उट रहे हैं तो हम कोने उट सकते हैं तो इस वैसे screenshot आपको लगा कर दिखा दिया है और आज जितने भी लोग जो highest live जाएगा ना उसका screenshot खेंच कर कोई भी व्यक्ति जो है ना टेलिग्राम वाले group में डाल देना मैं इसको कल लगा दू चलो आगे आते हैं और स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को सेशन को बहुत अच्छे से बिल्कुल focus रोकर सुनना है ताकि आपकी listening power अच्छी हो साथी साथ में जब आपको वीडियो के last में मैं कुछ questions दूंगा ना जब आप attempt करोगे तब आपको पता चलेगा कि हाँ आपने जादा important हो चुका है तो इसको मैं दुबार से cover करूँगा don't worry तो यहाँ पर news का है देखो मैं यहाँ पर news यह लिखी विए ठीक है न तो यहाँ पर आप news देख पाऊगे उपर 3-4 जो lines होंगी वो news यहाँ पर आपको समझाएगी फिर उसका background data मैं आपको समझाऊँगा जो examination में पूछा जाएगा खबर यहाँ पर यह निकल कर आती है कि हाली में एक paper published किया गया conservationist के थूँ और उस paper के अंदर यह बताया गया कि जो एशन elephant है जो पूरे एशा में पाए जाते हैं जिनकी संख्या इंडिया में सबसे जादा है और जो last census है उसके according बात करें तो area यहाँ पर खतम कर दिया या है तो इन elephants के लिए बहुत कम जगा बच रही है इस basis पर यहाँ पर एक paper publish हुआ था इसी वज़ा से एशन elephant साधी साथ में नेलगरी biosphere reserve यह दोनों ही चीज़े news में है ठीक है तो यह तो आपने news पढ़ लिया या अपने current affair पढ़ लिया लेकिन U नेलगरी biosphere reserve के अंदर जागा खतम हो रही है एशन elephant के लिए है ना तो यह यहाँ पर एक चिंता वाली बात भी हो जाती है इस study ने यह चीज़े mention करी है और उसके साथ साथ आपने करना क्या है पहली चीज़तों ध्यान रखनी है एशन elephant के बारे में एशन elephant पूरे एशिया म रखा गया है इसका मतलब है यह जो हाती है ना यह बहुत ही जादा खत्रे में है बहुत जादा डेंजर में है ठीक है और इनकी संख्याए पिछले कुछ समय पर लगातार खतम हो रही है इनको एक protection की आवश्य रकता है ठीक है फिर wildlife protection एक 1972 में इनको schedule 1 में cover करने का मतलब है क इनको high protection provide करवाई जा रही है अगर कोई इनकी hunting वगरा करता है तो इसके उपर high penalty वगरा चार्ज की जाएगी आप ऐसा कह सकते हो यह चीज़े पूछी जाती है ठीक है अब दूसरा जो आपसे पूछे जाएगा examination के अंदर वो है निलगरी biosphere reserve यहां से सवाल बन सकता है तो निलगरी biosphere reserve के बारे में थोड़ा सा हम लोग discussion करेंगे आपके examination के लिए काफी important है तो यह निलगरी biosphere reserve कहां परस्त है देखो इसका जो major area है न वो दो राज्यों में फैलावाई केरेला और तामिल नाडू यहां पर आप देखोगे यह इंडिया का मैप हुआ नीचे का देखने को मल जाता है बात क्लियर हो गई इसका बैसिकली जो core area है वो इन दो राज्यों में फैलावाई यहां पर आपको ध्यान में रखना है आपसे option में अगर पूछा जाए कौन से राज्ये में है तो इन दो राज्ये को नाम तो आपको पता होना चाहिए confusion create करने के ल आपको बता दूँ कि जानवरों को लेकर तो सवाल अभी नहीं पूछा गया है लेकिन tribes को लेकर सवाल पूछा गया है कि इस particular area में कौन कौन से tribes पाए जाती है कुछ नाम दे दिए गए और फिर नीचे आपको option दे दिए गए ठीक है तो फोना की बात करें तो यहां पे कौ पूलास, कुरुमबास, पानियास, अधियांस, फिर उसके बाद में इदानद, चेटीस, देन उसके बाद में चोलानिकेंस, अलार, मलयान, तो यह कुछ यहां पर ट्राइबल पॉपॉलेशन देखने को मिलती है जो कि इस particular biosphere reserve के अंदर रहती है ठीक है यह था हमारा article, बा बंदीपुर नैशनल पार्क, नागर होल नैशनल पार्क, मुकूरती नैशनल पार्क और साइलेंट वैली, ठीक है यहां पर आपको ध्यान रखना है, यह सारी चीज़े निलगरी biosphere reserve के अंदर में है, ध्यान जाद रखना है, मतलब जरूर यह ध्यान रखना है, हाँ बिलक नेक्स्ट आर्डिकल की दरफ, अगला important news, rubber plantation अभी हमारे लिए न्यूज में है, तो जिसके basis पर आज का thumbnail भी बनाया गया है, तो न्यूज क्या है पहले हम लोग इसको समझ लेते हैं, न्यूज यह की हाल ही में एक study होती है, और उस study के दौरान यहां पर यह पता चला कि जो रबर का plantation हमारे लिए काफी ज़दा news में आया है, तो आप से यापर natural rubber को लेकर कई सारी चीज़े पूछे जा सकती है, और यह topic ऐसा हो चुका है, जो कि लगातर काफी ज़दा news में बना हुआ है, यह आपने देखा होगा दाहिंदू के अंदर भी काफी बार natural rubber लगातर चर लेकिन अब बहुत अधिक मातरा में, आपको पता है कोई भी चीज़ जब अधिक मातरा में होती है, तो वो नुकसान पैदा करती है, तो अधिक मातरा में जो rubber का plantation हो रहा है ना, तो यह कहीं ना कहीं हमारे जो बाकी plant की species हैं, पेड़ पौदों की प्रजातिया है, या फिर chemical molecule का नाम कि है, isoprene, very very important, आप से पूछा जा सकता है, isoprene यह किसी से संबंदित है, ध्यान रखना है, natural rubber से संबंदित है, isoprene, ठीक है न, तो यह basically chemical compound देखने को मिलेगा, इसका formula C5H8 देखने को मिलेगा, ठीक है, अब यहाँ पर जो natural rubber है ना, starting वगर हम इसका इतिहास देख फिर उसकाद में इंडिया के अंदर भी, मतलब इंडिया इस्या में आ रहा है, तो महाँ पर भी आप देखोगे, rubber की plantation हम लोगों ने start कर दी है, अब rubber को glow करने के लिए आपको बहुत सरी climatic conditions चाहिए होती है, यानि कैसा मौसम चाहिए, तो ये बात भी ध्यान में रखनी है जो rubber trees होती है न, इनको basically हम लोग grow कर सकते हैं, moist और humid areas में, यानि ये कुछ ऐसा तापमान होना चाहिए, जिसमें थोड़ी सी नम ही हो, वो climate basically इनके लिए काफी suitable है, ठीक है न, या फिर आप कर सकते हो कुछ ऐसा climate जहां पर जो बारिश है वो बहुत जादा होती हो, जो well trained, जो soils होती है, उसके अंदर grow करने पर जादा नजर आता है, ठीक है, rubber trees के लिए ये सारी चीज़े यहाँ पर आपका सकतो, as a requirement देखने को मिलती है, ऐसा मौसम, ऐसा climate हम लोगों को चाहिए होता है, ठीक है, अब rubber plantation इंडिया में किस प्रकार से हो रहा है, हम इसको समझ होगे, तो सबसे बड़े user वाली category के अंदर में आ रहे हैं, बात clear होगी, अब आप देखोगे, rubber कहां का पर सबसे ज़्यादा भारत में grow किया जाता है, तो पहले तो हम बात करेंगे traditional areas की, तो ज्यादतर तामिल नाडू का आपको कन्यक हुमारी district देखने को मिलेगा, और के इस्टन प्रोविंस हो गया, अनमा, निकोबार आइलेंड्स हो गया, यह कुछ प्लेसे से जहां पर सबसादा rubber का production आज के समय पर हो रहा है, और इस पूरी की पूरी rubber industry को देखने के लिए हमारे पास में एक अलग से board बनाया हुआ है, जिसका नाम है rubber board, ठीक है न, ध्यान हाँ, UPSC ने साल 2008 में, प्रश्ण भी आप चाकर देख सकते हो, इसका head office आप से पूछ लिया था, rubber board का head office कहां पर है, तो कोतियम केरला में है, ठीक है, बात क्लियर होई, चलो, आ गया आता है, नेक्स्ट इंपोरेंट आर्टिकल पर, दीप और वील के बारे में चर्चक की हम इसको समझता है, तो हाल ही में क्या होता है, जो असम का cabinet है, इन्होंने यहाँ पर approval दे दिया है, कि हम लोग क्या करेंगे, जो elephant underpass होता है न, वो यहाँ पर बनाने वाले हैं, यानि कि elephant के लिए एक जगा बनाई जाएगी, जो की अजरा और कामख्या railway station के मतलब बीच में से निकलेगी, ठीक है न, तो बिसिकलि इनके underpass निकलने वाली है, कुछ ऐसा एजगा बना जियागी, एक corridor मना दिया जाएगा, जहां से जो elephant से वो इस particular area से दूसरे particular area में पहुंच जाएं, बिना पट्रियों को cross करके, पट्रियां cross करते तो काफी बार ट्रेना का टकरा जा इस वैसे डीप और बील जो है लगाता निउस में बनी हुई है, एक कारल और था जो रिसेंटली डीप और बील निउस में थी, वो भी मैंने आपको दहिंदू के वीडियो में समझाया था, यादा रहोगा, ठीक है, तो थोड़ी बहुत बाते हैं, ध्यान रकना, डीप और और ध्यान रकना, असम का एकलौतार रामसर साइट है, असम में इसके अलावा कोई दूसरी रामसर साइट निए, एकलौती रामसर साइट डीप और भील है, बात क्लियर हो गई, इस परडिकुलर जील के ओपर कई सारी जो माइगरेटरी बर्ड्स यानि की दूर से उड़क अलग देशों से यहां पर जो चडियां है, वो उड़कर आती है, यहां पर थोड़े टाइम रुखते भी हैं, काफी सरे लोग यहां पर इसका नजारा लेते हैं, जब बाहर की अलग लग चडियां आती हैं, बागी कुछ थ्रेटेंड बर्ड्स, यानि कुछ ऐसी बर्ड् पाई जाती हैं, तो ध्यान रखना ये तीन नाम है, तीन नाम ध्यान रख सकते हो, ये तीनों जो बर्ड्स हैं, वो यहां पर पाई जाती हैं, इस पर्टिकलर लेक पर, बाकी मचलियों की प्रजाती की बात करें, तो काफी सरी मचलियों की प्रजाती हैं, यहां पर देखन करना वो सारा काम यहाँ पर local communities का देखने को मिलता है एवें साल 2021 में ministry of environment ने क्या किया इसको eco sensitive zone भी declare कर दिया कि बाकी यहाँ पर ज्यादा human activities उसको यहाँ पर रोक दिया जाएगा ठीक है बात क्लियर होगी तो इस प्रकार से आप आपको इंडिया का मैप देखने को मिलेगा डीप और विल कहां पर है यह आपको यहाँ पर असम देखने को मिलेगा डीप और विल एक्जेक्ली जो मैं डॉट लगा रहा हूं यहाँ पर डीप और विल है ठीक है बात क्लियर हुई आगे आता है ना मजा रहाने दोस्तो सारी की सारी important चीज़े में निकाल के लिका आया हूं जो जी important points है अब करना क्या make sure करना है और वीडियो पर like button press कर दो जो नेक्स्ट आता है population census लगातार चर्चा में लेकि सवाल कैसे बनेगा यह थोड़ी सी चीज़े हम यहाँ पर सीखने वाले हैं क्योंकि बात यह है कि आर्टिकल हम पढ़तों लेता है question कैसे बनेंगे वह आपको लास्न पता से लेगा खुद आप question का answer दोगे लेकिन जनगरण ने राज सरकार को inform कर दिया है कि जो यह census है जो जनगरणा है ना इसको हम postpone कर रहे हैं September 2023 तक क्योंकि यह जनगरणा वैसे 2021 में होनी तो थी क्योंकि आपको पता होगा जनगरणा हर 10 साल बाद होती है आखरी हुई थी 2011 में यहाँ पर आप देख पार होंगे 2011 की जनगरणा लेकिन अब यह 2021 में होनी थी COVID की विसे होनी पाई इसको postpone करते वे चले गए तो अब September 2023 तक इसको postpone कर दिया गया है इस वज़ए से यह census news में आ चुका है ठीक है बात क्लियर होगी अब हम इसके rules and regulations के according बात करें तो यहाँ पर census conduct किया जाएगा तबी जब जो भी हमारे इनकी boundary बिल्कुल यहाँ पर freeze कर दी जाएगी उसके तीन महीने बाद census किया जाएगा क्योंकि अगर उसके बाद क्योंकि अगर हम boundary को freeze नहीं करते हैं तो अगर कोई भी change जोगा तो वो census के अंदर गिंती में नहीं आएगा इस विसे यहाँ पर boundary को freeze करने के बाद में हम यहा करता है लोग का population का एक data हमारे पास मैं आता है कि कितनी जनसंग क्या है कितने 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 के लोग है वह सारका सरा data हमारे पास में एक पर्टिकुलिर जंगरणा के दोरान आता है इसको हर दस साल में conduct किया जाता है हमने डिसकस किया और भारत के अंदर बहुत impoordinate पॉइंट स्टार्ड किया गया था 1872 में फिर उसके बाद में भालत के अंदर जो पहला synchronous census था synchronous census मतलब पूरे इंडिया में एक साथ एक बार में census होना ठीक होता non synchronous यानि जगा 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 इंडिया के कुछ-कुछ हिस्सों में आपर census होना लेकिन synchronous का मतलब है पूरे देश में एक बार एक इसमय पर census होना तो जो synchronous census था वो basically 1881 में हुआ था और उसके बाद से लगातार आप कर सकता हो हर 10 साल बाद यह census होता हुआ चला गया बात क्लियर होगी अब इंडिया के census को लेकर कुछ important key facts हैं सबसे वेली इसकी नोडल मिनिस्ट्री कोन है यानि किस मिनिस्ट्री के अंदर में आता है very important ministry of form affairs के अंदर में आता है census को हम लोग एक particular act के मादम से conduct करते हैं उसका नाम है census act 1948 जो population census यह जनगड़ना होती है न यह ध्यान अकना हमारे भार्दे समिधान के अंदर article 246 के तहत union subject में अंदर आता है बहुत important है union subject ध्यान रखना है इस बात को एक हमारे पास में state subject है union subject है तो आप से पूछ जाए सकता है कि जो population census है यह basically कौन से subject के अंदर में आएगा तो यह union subject यानि हमारी केंद सरकार का matter है केंद सरकार यहां पर population census को लेकर सारे के सारे काम कर सकती है ठीक है और यहां पर एक चीज और मेंशन किया यह एक सेकेंड नुक जाओ शायद एक एक स्लाइड यहां सब्सक्राइब हो गई है चलो कोई बातने अभी यहां पर इतनी इंफोर्मेशन लेता है यह आपको इंडिया के census को लेकर कुछ important key facts नज़र आएंगे ठीक है ना तो population census के बारे में जो आप से प्रिलिम्स में सवाल बन सकता है वो यहीं से बन सकता है ध्यान में रखना अगले पर्टिकलर आर्टिकल पर आते हैं एफ और पी फेर एंड रेमुडरेटिव प्राइस यह लगाता नियूज में होता क्या है एफ यह आपने समझना होगा important है खबर क्या निकल कराई है प गन्ये के उपर सरकार की साइट से जो सपोर्ट मिलता है ना जैसे MSP फसलों के उपर मिलता है मिनिममम सपोर्ट प्राइस है ना जो फसले होती है ना इनके उपर सरकार का एक सपोर्ट मिलता है सरकार यहां पर सबस्ते दाम में यह खरीद लेती है MSP जिसको में बोलता है मिन वो होता है minimum support price उसी प्रकार का होता है FRP बस difference यह है कि जो MSP है वो हमारी फसलों के ओपर दिया जा रहा है और FRP केवल और केवल गन्ने के लिए दिया जाता है ठीक है जो गन्ना होता है जो शुगर के इन होता है उसके लिए fair and remunative price दिया जाता है तो अभी protest चला है हर्याना के क्या FRP इसको समझते हैं इसको मैंने बता दिया full form एक बार बोल देता हूं फिर से fair and remunative price यह basically एक minimum price है जो कि यहाँ पर शुगर के इन farmers को दिया जाता है क्योंकि होता क्या है कि इन farmers से sugar mill करती क्या है जो चीनी की मिल होती है वो इस गन्ने को खरीती है फिर इस से चीनी बनत से आपने sugar cane के ऊपर price नहीं बढ़ाया है अब बात यह आती है जो examination पूछा जाएगा कि इस fair and remunative price को fix कौन करता है देखो इसको fix किया जाता है हमारी union government के थूँ खासकर आप से committee के परें पूछाता है तो वो है committee sorry cabinet committee on economic affairs ठीक है ना ध्यान रखना FRP को fix कौन करता है fix करता है cabinet committee on economic affairs और recommendation भी होती है यानि एक body है जो कि recommend करती है recommend करने वाली body कौन सी है commission for agriculture cost and prices ये सवाल UPSC ने पूछा था ठीक है ना FRP को लेकर इसमें लोग confused हो गए थे क्योंकि लोगों ने यापर एक ही जीच पड़ रखी थी कि हमारी या fix कौन करता है बस खाली इतना पता है और अ cabinet committee on economic affairs बात क्लियर हो गई अब यह FRP tag कैसे किया जाता है तो उसके लिए एक particular act है हमारे पास में sugarcane control order 1966 तो इसी particular rules and regulations के according यहां पर इसको हम लोग regulate करते हैं methodology की बात करें तो यहां पर जो FRP है यह मैंने आपको बता recommend किया जाएगा किस basis पर production demand supply कैसी है तो उसके basis पर international level पर क्या दाम चल लें उन सब चीजों को देखते हैं यहां पर इसका दाम जो है वो set गया जाता है FRP का इसके benefits क्या है farmers को एक support मिल जाता है मैंने आपको बताया ह है ना जो शुगर मिल से है जो चीनी के मिल है वो profit generate करें या ना करें लेकिन शुगर मिल को यह पैसा देना होगा farmers को यहां पर गन्ने का एक दाम मिल जाता है इससे यहां पर ज़्यादा चिंता है farmers को होती नहीं है बात क्लियर हो गई बात कि आप देखोगे कि यह जो benefits है न के लावा एक चीज़ और होती है यह भी ध्यान में रख सकते हो चीक है बात क्लियर होगी सवाल आएगा यहीं से आएगा इतना क्लियर करके चलना नेक्स्ट इंपोरेंट आडिकल पर आते हैं अगला आडिकल बात करते है नैशनल कॉन्फरेंस और चीफ सेक्रेटरी के बार हुआ था 2022 में यानि पिछले साल जून के महीने में 16-17 जून के बीच में और यह दूसरा सम्मेलिन अभी यहां पर हुआ है जून के महीने में लगबग 5 से जनवरी के महीने में 5-7 जनवरी 2023 के अंधर में ठीक है आप लेटेस्ट पिचर देख पारे होंगे तो इस क्या कर सके हमारी जो केन सरकार वह राजसरकार के साथ में अपनी जो पार्टशिप उसको और hill कर सके यानि के अपने जोड़ी को funeral करकर के हमारे डिवलापमेंट के लिए हमारी एकनोंिक गोड़ों के collaborate करके साथ में मिलकर action लेंगे साथ में हापर growth को बनाएंगे job creation के उपर काम करेंगे human development के उपर काम करेंगे तो और आपके सकते हो यह जो conference है यह बिसिकली एक अलग से step है यह एक ऐसा step है जो कि हमारी केंज सरकार और राजसरकार की जो partnership है उसको और जदा मजबूत कर रहा है इनके बीच में जो संबंद उसको और जदा गहरा करता हुआ नजर आएगा ठीक है बात क्लियर हो गई तो center states को और साथ में लेने का काम करेगा यह जो discussion आपको देखने को मिलता है जो conference के अंदर जो भी बातचीत हुई है न वो कई सारे मुद्दे उपर हुई है जैसे कि MSME यानि कि Micro Small Medium Enterprises छोड़े छोड़े बिजनस को कैसे बढ़ाया जा सकता है कैसे infrastructure बढ़ा सकते हैं investment को कैसे बढ़ाया जा सकता है वेमेन के लिए कैसे हम काम कर सकते हैं health and nutrition के उपर बात की गई है लोगों के skills को develop करने के उपर बातचीत की गई है तो एक कुछ important themes आपको देखन के अंदर में June 2022 में ध्यान अकना इसके बारे में आगे आते हैं next important article अब यहां पर एक और समिट चर्चा में जिसको हम लोग बोलता है Y20 Summit आपने G20 यह सब कुछ सुनाए एक नया concept news में है ध्यान अकना Y20 Summit क्या है समझता है इसको पहले हम समझेंगे खबर क्या हमारे पास मे इसका थीम लॉंच कर दिया थीम आपको यह दिखेगा यह है Y20 इंडिया 2023 यहां पर इसका थीम है यह इस प्रकार से वाई बनाया गया है यह टू बनाया गया और यहां पर यह चक्रा के साथ में यहां पर इसको जीरो बनाया गया तो Y20 Summit का मेजर मकसद के मैं आपको समझात यह एक उफिशल यूथ इंगेजमेंट ग्रूप है, यानि कि जो हमारे यूथ है ना, जो हमारे नौजवान लोग देखने को मिलेंगे, उनका यहाँ पर एक ग्रूप को बनाया गया है, ठीक है, यह ग्रूप इसलिए बनाया गया है, ताकि G20, जो G20 ग्रूप है, आपने G20 क लग हो जाते हैं, तो यह बेसिकली पूरा का पूरा मिलकर आप देख पा रहे होगा, एक यूरॉप इन यूनियन और यहाँ पर बाकी 19 देश हो गए, यह सब मिलकर G20 को बनाते हैं, इसमें आपर इंडिया भी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, ध्यान रखना, तो होता क जाए कि जो Y20 समिट है ना, यह क्या करेगा, इसमें हमारे कुछ नौजवान का ग्रूप होगा, बीसलो का ग्रूप होगा, और वो सब यहाँ पर क्या करेंगे, जी ट्वेंटी ग्रूप को बिसिकली सपोर्ट करेंगे, कुछ यहाँ पर अलग-लग मैटर्स के उपर करेंगे, दुनिया भर में क्या-kia प्रॉब्लम से उनके बारे में चर्चा की जाएंगी, चर्चा करने के बाद में वो सारी चीजा recommend की जाएंगी, G20 जुरूप के पास में, G20 लीडरेश के पास में, फिर G20 लीडरेश उसके उपर चर्चा करेंगे, अगर उनको कुछ करता है आगे इंप्लिमेंट कर निकले तो उसको लागू कर देंगे ठीक है बाकी वाइट 20 समिट यह न्यूज में है तो ध्यान अकना इंडिया जो है न वो इस समिट को पहली बार होस्ट कर रहा है फॉस्ट टाइम भारत यहां पर इसको होस्ट कर रहा है इस वज़ए से आर पर discussion किया जाए और उन discussion के बाद में कैसे हम climate change से लड़ सकते हैं कैसे environment को बचा सकते हैं जो भी topics हमारे पास में आएंगे फिर उसके उपर action लिया जाए उसके उपर काम किया जाए कि हाँ अब यहां पर समय है काम करने का वो सारी बाते group 20 यानि जो G20 group है उनके leaders के पास में उनका approval मिलेगा है ना तो basically यहां पर इसको आगे implement किया जासेगा है ठीक है बात क्लियर हो कि Y20 summit के बारे में I hope आपको यह बाते समझ में आ चुकी होगी यह मैं आपको बता दिया है तो G20 group के अंदर में जितने भी देशन नाम ध्यान रखना एक examination के अंदर G20 countries को लेकर भी स सभी को पता होगी ट्रिक का नाम है गुरुजी सीता अब SSC FCI में जॉब करती है यहां पर ट्रेक है अब इसमें यहां पर गुरुजी सीता अब SSC FCI में यह वर्ड से आपका पूरा का पूरा G20 का 20 का 20 देश याद जाएगा जैसे गुरुजी का जी जो है जिस उससे जर्म अब की बात करें तो अर्जेंटिना और ब्राजिल फिर उसके आद में SSC की बात करें साउड़ी रिविया साउफ कुरिया कैनेडा देन FCCI की बात करें तो यहां पर फ्रांस चाइना और उसके बाद में इटली यहां पर आपको मैक्सिको और यूर्पा न यूणियन देख का हाई कोट ने अभी हाँ पर रीसेंटली सरकारी जो करमचारी हैं गौवर्मेंट एंप्लोई इनके उपर जोड दिया है कौण से सरकारी एंप्लोई जो कि हाँ पर रीसेंटली एक स्ट्राइक के अंदर पार्टिसिपेट कर रहे थे ठीक है और स्ट्राइक का मतलब यह है कि धरने पर उतर कर आ चुक हैं यहाँ पर यह लोग जॉब कर रहे हैं धरने पर उतर कर आ चुक हैं इनकी कुछ मांगे है उसको यह पर यह पूरा करने के लिए हैं इससे क्या हो रहा है जो जो magical life की और यह से कही ना कहीं आप कह सकते हो कि अगर आप ये बोल लें कि ये जो right to strike है संभीधान के अंदर article 19 में आपको दिया गया है तो आप कहीने कि इसका violation करो क्योंकि आप normal public को परिशान नहीं कर सकते अपनी strike से अगर प्रशान कर रहे हैं तो कहीने की violation है इसका साधी साथ में केरेला का जो अपना खुद का rules है केरेला government servant conduct rule 1960 इसका भी violation होता वह नजर आ रहा है तो केरेला सरकार नहीं आपर right to strike की यहाँ पर एक तरीके से काफी ज़दा अलोचना करी है राइट to strike क्या है जैसे आपके पास में काफी सारे हक दिये गए ना freedom of rights आपको दिये गए है वैसे ही समिधान में article 19 one clause c के अंदर में आप देखोगे राइट to strike के बारे में चर्चा की है इस ट्राइक क्या होता है मैं आपको समझाता हूँ देखो यहाँ पर क्या होता है इस ट्राइक मतलब यहाँ पर यह है कि जो भी employees जो भी करमचारी एक particular organization में काम कर रहे है ठीक है अब यहाँ पर उनको कुछ conditions होती है उसके basis पर काम करना होता है यानि कि जो भी उस particular organization का मालि एक है employer जो है ना उसके कुछ conditions होती है उनको follow करकर employees को काम करना पड़ता है बट strikes तब निकल कर आती है जब यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो employees है उनको काफी problem face करनी पड़ती है जो employees वो चाहते हैं कि उनको लंबे समय से उनके मजदूरी नहीं बढ़ाई जा रही है ना उनको कोई benefit नहीं मिल पा रहा है या फिर यहाँ पर उनकी जो working condition है वो improve नहीं हो रही है बेकार का काम करवाया जा रहा है उनसे और उनको कोई equipment से वगरा नहीं provide करवाया जा रहे है तो basically यहाँ पर यह लोग राइट करते हैं इनका कहना यहाँ पर हम धरने बेट जाएंगा हम काम पर आएंगे ही नहीं हमें यहाँ पर यह चीजे इंप्रूफ चाहिए तो इस प्रकार कि यहाँ पर यह राइट तो स्ट्राइक की जाती है हर एक देश के अंदर यहाँ पर आप देखोगे चाहिए वो democratic कंट्री हो चाहिए वो capitalist हो चाहिए वो socialist हो सब ने यहाँ पर अपने देश लोस माझा सकती है तो कभी कभी इस का गलत इंपक्रग लिगल्डिया के अंदर यह पेर रट्च करने काَ लेकिन जो राय डूट तो नहीं है बट एक legal right है बहुत important point है ध्यान अकना right to strike आपका fundamental right तो नहीं है लेकिन एक legal right है यह बात यहां पर आपने ध्यान में रखनी है ठीक है बात clear हो गई फिर इस right के साथ कुछ important restrictions को भी add कर रखा है कुछ restrictions यहां पर लगा रखे हैं जो कि industrial dispute act 1947 के तहत mention किये गए हैं इ इंडिया के अंदर आप देखोगे इस particular strike को काफी सारे जो acts हैं उनके तोर पर इनको recognize कर रखा है तो काफी सारी जो powers हैं यहां पर workers को मिल जाती है right to strike के माधियम से आप ऐसा देखोगे तो right to strike कई सारे laws जिसके तो यहां पर recognize किया जाता है इंडिया के अंदर में जैसा मैंन कुछ reasonable restriction कुछ यहां पर रोक टोग भी लगाई जा सकती है तो यहां पर इस प्रकार से right to strike अगर कोई गलत तरीका impact डाला होगा right to strike की वजह से country के अंदर industries के उपर एक गलत impact पड़ रहा होगा तो basically यहां पर जो state है वो कहीने के restrictions भी लगा सकती है रोक भी लगा सकती है आप के इस हक के उपर यह आपको ध्यान में रखना है ठीक है बाकी right to strike को recognize किया गया कुछ international law के माधियम से इंटरनाशनल लेबर organization जो है ना ILO इसने भी यहां पर right to strike को आप कर सकते हो कि एक मानिता दे रखी है इसको recognize कर रखा है और इंडिया खुद यहां पर ILO का member है ध्यान अ इंटरनाशनल लेबर organization का भारत भी यहां पर member है right to strike को लेकर कुछ important judgment साइं सुप्रीम कोर्ट के अंदर में जैसे यहां पर डेली पूलिस वर्सिस यूनियन ऑफ इंडिया 1986 का यहां पर केस आपको यह देखने को मिलेगा जहां पर सुप्रीम कोर्ट ने support किया था कि आप य इनके पास में कोई ऐसा fundamental राइट यहां पर नहीं देखने को मिलेगा तो यह बात यहां पर सुप्रीम कोर्ट ऑलेडी सिच के बारे में पहले भी मेंशन कर रखाए तो दो केस यहां पर पर पडिकुलर देखने को मिलेंगा right to strike को लेकर next important news article again काफी जादा important है बात करने वाले है global glacier change के बारे में तो अभी एक रिपोर्ट आए जिसने यह बताए 21st century के अंदर जो हमारे glaciers हैं जो बरफीले पहाड़ हैं वो लगातार पिघलते वे इतनी तेजी से पिघलने कि वह आने वाले समय पर खतम ही हो जाएंगे ठीक है तो हाली में यहां पर एक रिपोर्ट आई जिसका नाम है global glacier change तो यह मैं चैलेंज पढ़ने जा रहा हूं तो global glacier change यहां पर इसका ना ही है वह disappear होती चलेगे और 2100 तक यहां पर 21st century तक यह बरफ disappear हो जाएगी खतम हो जाएगी दिखाई भी नहीं पड़ेगी यह हालात हो जाएंगे इससे बहुत नुकसान होगा पूरे दुनिया भर में क्या-क्या नुकसान पहुंचेगा उसको भी हम यहां पर समझने की है ना तो यहां पर बोला जारे एक सटीक अंदाज आ है इनका और सटीक अंदाज आ है और इसको हमें बिल्कुल भी नजर अंदाज नहीं करना चाहिए हम यही करते हैं कि चीज़े हमें पता है लेकिन हम नजर अंदाज करकर लगातार यहां पर वही गल्तियां दोराते रह इस रिपोर्ट ने यह बताया कि सबसे पहले चीज़ ग्लैशर से ना वह बहुत तेजी यानि जो बहुत रेट जो है न उसका बहुत पिघलने का वह बहुत ज़्यादा तेज देखने को मिलेगा फिर आप कर सकतों बहुत बहुत तेजी स्तर से यहां पर यह पिघलते वे ने 94 और 2017 के बीच में पता है कई सारा बरफ पिगल चुका है कि इतना ग्लैश्यर पिगला है कोई अंदजा है 30 Trillion tons के असपास ना मिलियन ना बिलियन यहां पर ट्रिलियन की बात की जारी है 30TL expands के आसपास यहां पर बरफ पिगलता हूँ नजर आ रहा रहा है जो इस प्रकार क वह 21 तक तो खतम हो जाएगा वैनिश हो जाएगा हमें वह दिखाई भी नहीं पड़ेगा ठीक है तो यह यहां पर मेंशन किया गया है हम लोग ने कई सारी शपते ले रखी है कि हाँ अपने टेंपरेचर को इतना मेंटेन करेंगे इतना चलेंगे जैसे पैरिस क्लाइमिट तो आने वाले समय पर जो हमने टार्गेट भी सेट कर रहा कि उसके इसाफ से बात करें तो लगातार गर्मी बढ़नी बढ़नी है और कहीं न कहीं इस से आने वाले 30 सालों के अंदर हमें बहुत बढ़ा जटका लगेगा 30 सालों बात यहां पर हम देख पाएंगे काफी सरी बरफ ऑल्रेडी वैनेश हो चुकी होगी देख भी नहीं रही होगी ठीक है और यह ग्लोबल वार्मिंग अगर यह कंटीनियू होता रहा जैसे करेंट रेट जो है ना ग्लोबल वार्मिंग का वह 2.7 डिगरी सेल्शियस देखने को मिलेगा इस प्रकार से यहां पर थोड़ा स ग्लैशर जिसने सबसा ज़्यादा पानी अपने अंदर होल्ड कर रखा यह जो बरफ आपको दिख रहे ही ना यह सब पानी ही तो है इसको पिगला दो सब पानी ही तो बन जाएगा और सपोज यहां पर यह सब कुछ पिगल गया है तो यही एक सबसे बड़ी प्रॉबलम है कि अगर ग्लैशर पिगलेगा तो यह कोई यहां पर आप कह सकते हो यह चिंता वाली बात तो ही इसके साथ एक सबसे बड़ा रिस्क है वो है रिस्क ऑफ डिजास्टर रिस्क ऑफ डिजास्टर यह है कि सब कुछ पिगल जाएगा तो सब पानी ही बदल जाएगा और दुनि आने वाले समय पर दिक्कते और बढ़ने वाली हैं कोगे इससे क्या दिक्कते होंगी इससे जो भी कंट्रीज हैं जिनका एक बहुत बड़ा हिस्सा जो की समुदुर के पास में जैसे इंडिया का एक्जाम्पिल हैं तो हमारा महराश्रा मुंबई हो गया उसके बाद में और क टेंपरेचर उसको थोड़ा सा रेगुलेट करके रखो टेंपरेचर को थोड़ा सा आपको नॉर्मल करना पड़ेगा यहीं यहां पर एक लौता आप सोलुशन कह सकतो जो की बचा है बात क्लिर होगी तो यह था हमारा आज का लास्ट आर्डिकल तो आज आर्डिकल अंदर एक कॉंफिडेंस आए गा यार कि हाँ मैंने इस सीख लिए और क्वेशन भी लगाना आ गया है मुझे क्वेशन नंबर वन अभी हमने शुगर केन वाला आर्टिकल जब पड़ा था तो मैंने आपको फेर और रेमुनरेटिव प्राइस के बारें पड़ाया था तो उसी से लिंक है फेर और रेमुनरेटिव प्राइस के रेफरेंस में आपको यहाँ पर दो स्टेटमेंट्स दिये गए है पहला स्टेटमेंट यह बेसिकली एक मिनिममम प्राइस है जो कि शुगर केन जब खरीदा जाता है न यानि कि जो शुगर मिलो होती है जब इसको प्राइस का अंसर दो नीचे कॉमेंट सेक्षिन में आगे मैं आपको फिर उसका अंसर उसके सब कोशन के आंसर में एक साथ ही दूंगा अगला क्वेशन अभी हमने ने नाशनल कॉंफरेंस ऑफ चीफ सेक्रेटरी के बारे में डिसकेशन किया था तो इस पर्टिकुलर कॉं पहला कॉंफरेंस हुआ था वो हुआ था धरमशाला के अंदर में साल 2022 में बताओ यहाँ पर कौन सा स्टेटमेंट साही है ऑप्षण A1 ओनली ऑप्षण B2 ओनली ऑप्षण Sी दोनों साही है या फिर ऑप्षण D दोनों के दोनों गलत है फटा फटा फट आंसर लिखते रह एक official youth engagement group है यहाँ पर कुछ नौजवान होंगे जो कि basically G20 group को लेकर यहाँ पर क्या करने वाले हैं कुछ आप कर सकते हो कि अलग-लग policies के उपर बातचीत करने वाले हैं और वो सारी चीज़ें यहाँ पर G20 के पास में जाएंगी और फिर वो G20 उसके उपर discussion करेंगे G20 के लेटर तो basically जो Y20 है न यह एक official youth engagement group है G20 का यह बात समझ में आ गई दूसरा रश्या जो है न इसका यानि रश्या जो है Y20 summit का पहली बार hosting country बना वाए यह भी आपको बताना है तो रश्या इस hosting का Y20 summit for the first time यानि कि जो हम 2030 की summit की बात करें तो इस बार कौँ से देश ने host किया क्या रश्या ने host किया है जरह नीचे comment section में इसके बारे में बताओ ठीक है यहाँ आपको option दिए गए option A1 only, option B2 only, option C दोनों सही है या फिर option D दोनों के दोनों उंकल लाता है next question पर आते है आते हैं next question की दरफ अब यहाँ ने डीप और वील के बारे में भी discussion किया था तो डीप और वील जो जील है ना इसके reference में आगेन आपको दो statements दिए गए है पहला statement डीप और वील बिसिकली एक रामसर साइट है एक लौती रामसर साइट है असम के अंदर वे दूसरा question एक threatened bird है एक बर्ड है जिसका नाम है बेर पोकर्ड यह वाली जो बर्ड है यह एक threatened bird है यानि एक सब्सक्रादा खत्रा है क्या यह बर्ड यहाँ पर इसलेक में पाई जाती है नीचे आपको options दिए गए है option A one only, option B two only option C दोनों सही है या फिर option D दोनों के दोनों गलत है जरा नीचे इसका answer दो फिर अभी हमने rubber plantation को लेकर एक article discuss किया था तो rubber plantation को लेकर एक question है यहाँ पर rubber plantation के reference में आपको यहाँ पर दो statement से दिए गए है पहला statement जो rubber है ना वो moist और humid climatic condition में grow नहीं होता है does not ठीक है ना यानि कि जो भी हमारा ऐसा climate जिसमें नमी है उसमें यहाँ पर rubber grow नहीं हो सकता दूसरा statement जो natural rubber होता है ना यह एक polymer है जो कि chemical molecule से बना है जिसको हम लोग बोलता है propylene क्या propylene ही एक chemical molecule है जिससे यहाँ पर natural rubber बना हुआ है ज़रा बताओ नीचे comment section में option A बोलता है one only, option B, two only, option C दोनो statements है या फिर option D दोनों के दोनों गलत है चलो आगया आता है उसके बाद अगले question की तरफ next question बात करता है निल्गरी biosphere reserve के बारे में हमने starting में discuss किया था तो निल्गरी biosphere reserve के reference में आपको दो statement दिए गए है पहला statement पन्ना wildlife century भी biosphere reserve का यानि इस biosphere reserve का हिस्सा है दूसरा statement निल्गरी biosphere reserve का जो major part है ना जो major core area है वो केरेला और तामिलाडू के अंदर फैला हुआ है बताओ कौन सा statement सही है option A1 only, option B2 only option C दोनों सही है या फिर option D दोनों के दोनों आपको गलत देखने को मिलेंगे तो ये थे हमारे आज के कुछ questions जो भी आपके answer निकल कर आए हैं अब मैं आपको answer चेक कर वाऊँगा फिर उसके बाद अपना score जो है नीचे comment section में लिखना last वाले question से answer देखना start कर देते हैं तो आपसे पूछा गया है निलगरी biosphere reserve के reference में पनना के बारे में आपको पढ़ाया ही नी तो that is why ये answer हो गया है wrong ध्यानक न ऐसा question पूछा गया था UPSC के level से भी इस question को थोड़ा toughy बना दिया गया है तो अब पहला वाल तो हो गया गलत दूसरा वाला निलगरी biosphere reserve बिसिकली एक जिसका जो major core area है क्या ये Tamil Nadu और Kerala में फैला वाई बिल्कुल सही उत्तर है यहाँ पर option 20 का सही answer हो जाएगा अगले question पर आता है rubber plantation के बारे में यहाँ पर चर्चा की गई थी तो rubber plantation को लेकर बताना था कौँसा statement सही है वैसे दोनों के दोनों statement गलत है क्यों समझते हैं मैंने आपसे क्या पढ़ाया था आपको क्या पढ़ाया था rubber plantation जो एना rubber को हम grow करते हैं एक ऐसी climate condition में जो की humid हो moist हो जहाँ पर थोड़ी नमी देखने को मिले लेकिन यहाँ पर बोला है कि ऐसी climate में यह grow नहीं करता है तो पहला statement तो हो गया खतम यह गलत है दूसरा statement जो natural rubber है यह पॉलिमर है जो की एक chemical molecule से बनता है जिसको हम प्रॉपलीन बोलते हैं तो क्या प्रॉपलीन था यह प्रॉपलीन था या आईजो करके कुछ था याद करो याद करो याद करो तो इस वैसे यहाँ पर दूसरा statement भी गलत है दूसरा statement इसलिए गलत है क्योंकि यहाँ पर यह किस से बनता है यह प्रॉपलीन से नहीं बनता है यह बनता है आईजोप्रीन से हैना आईजोप्रीन के बारे में आपको पढ़ाया भी था formula यह बताया था starting में याद होगा चलो आगया था है फिर next article में आपसे discuss क्या था Deep or Bill Lake के बारे में Deep or Bill Lake को लेकर दो statement थे Deep or Bill Lake एकलोथी रामसर साइट है Assam के अंदर सही बात है दूसरा यहाँ पर क्या होता है न कुछ threatened aquatic birds जैसे मैं आपको बताया तीन प्रकार की चलिया थी जिसमेरा अलग नाम बताया थे याद हरा होगा इसमें से एक बेर पोकाड क्या यह भी यहाँ पर इस लेक में पाई जाती है तो हाम बिल्कुल सही है तो दोनों के दोनों statement सही है that is why option C correct हो जाएगा तो मैंने कौनसी कौनसी birds के नाम बताया थे याद होगा एक बताया था spotted build pelican, दूसरा lesser greater adjutant, stork और तीसरा bear पोकाड तो यहाँ पर यह तीनों ही bird इस जील में पाई जाती है अगले question बराता है फिर आपसे पूछा गया था population census के reference से बताओ कौनसा statement सही है पहला, इंडिया के अंदर में जो सबसे पहला census है वो start किया गया था अंडर दा British voice ray Lord Mayo ठीक है, यह तो वैसे सही है लेकिन यहाँ पर मैंने question यह है Lord button था है, यह यहाँ पर Mayo यह सही वैसे है, ठीक है तो यह मैंने change करना भूल गया हूँ कोई बात नहीं, आपको बता देता हूँ question आपसे जो पूछा गया था उसी से discuss करेंगे question यह था कि भारत के अंदर पहला census under the British voice ray Lord button के अंदर में start किया गया था, कि ऐसा था, नहीं यह basically जो voice ray थे ना Lord Mayo थे, Lord Mayo के अंदर में start किया गया था इस वैसे पहला statement तो हो जाता है, गलत दूसरा statement देखते हैं, Indian constitution के according बात करें, तो जो यह जनगरणा है वो हमारा union subject है, बिल्कुल सही बात है हब भी हमने discuss किया था, तो option भी जो है पहला statement भी है, दूसरा statement क्या इस summit का, रश्या एक hosting country है पहली बार ऐसा नहीं है, इंडिया यहां पर इसका basically अपकी बार पहली एक hosting country बना है, that is why option A is the सही answer, ठीक है, अगले question पर आते हैं फिर आपसे national conference for chief secretaries के बारें पूछा या, इसके reference में दो statements दे गए है, पहला statement यह जो conference है, इसका major focus है कि states के साथ में यहाँ पर center की जो relationship हो, उसको मजबूत करना, economic growth को promote करना, सही बात है, दूसरा statement बोलता है कि जो पहला conference है यह हुआ था, धरमशला के अंदर साल 2022 में, यह भी सही है, क्योंकि मैं आपको बारे में, fair and remunerative price के बारे में तो FRP के reference पर दो statement दिये गए, पहला statement यह basically एक minimum price है, जो कि यहाँ पर, जिस price पर हम लोग जो गन्ना है वो खरीते हैं, जो sugar मिल से वो इस गन्ने को खरीती है, farmer से, सही बात है अभी हमने discuss किया था, तूसरा इस price को fix किया जाता है, commission for agriculture cost and prices के दुरू गलत यहाँ पर fix करने वाली body कौन सी है, तो मैंने आपको इसलिए बोला था starting में ध्यान से सुनना, इसको fix करने वाली body है cabinet committee on economic affairs जो यह commission for agriculture cost and prices है ना, इसका काम है recommend करना तो यह जो body यहाँ पर दी गई है, इसका काम है recommend करना price को fix करने का काम नहीं है fix करने का काम दूसरी body का है that is why option is the correct answer तो दोस्तों आपका क्या रहा है score जड़ा नीचे comment section बताओ, कितने आपने उत्तर सही दिये है ठीक है, आज का थोड़ा सा मुझे लगता है कुछ कुछ question है, थोड़े से typical हो गए होंगे लेकिन कोई बात में आपने अच्छे से सोना होगा तो जरूर बढ़िया से जवाब दिये होंगे और काफी सारे लोग के सही सही answer जा रहे हैं, सारे के सारे जो कि अच्छा लगता है तो कितने लोग के यहाँ पर सारे के सारे correct to answer नीचे comment section में आप लोग बता सकते हो honestly आपको बताना है कि हाँ यार मैंने इतने question attempt किये तो और इतने मेरे सही हुए, इतना मुझे यहाँ पर समझ में आया नहीं है, नीचे comment section में लिख दो फटा फटा ठीक है, तो score लिख देना बाकी हम लोग करते हैं आज के अपने session को समाप, मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में आज के लिए बाइ-बाइ, have a nice day, thank you and जैहिंद